जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों बहुत दिनों से पीजी स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट आ रही थी सर disconnection के लिए कुछ और वीडियोस बना दीजिए, हमारा एग्जाम करीब है, तो खुश हो जाइए। माइकल एडिशन का reterosynthesis अब आपके लिए अवेलेबल है, आप जाके चैनल पे देख सकते हैं। आज हम लोग डिस्कस करेंगे disconnection इन Robinson Annelation. बच्चों अच्छे से समझिए, दिखा दीजिए अपना दम, क्योंकि आप ही हैं सिंघम। तो चलिए शुरू करते हैं disconnection in Robinson annelation. Involves retrosynthesis of one five dicarbonyl group. बच्चों यहाँ पे Robinson Annelation के reterosynthesis में उन कंपाउंड्स का disconnection किया जाता है जिनमें कि वन फाइव पोजीशन पे डाइकार्बोनिल फंक्शनल ग्रुप होते हैं।
In Robinson Annelation reaction, a cyclic ketone is converted into six-membered cyclic alpha beta unsaturated ketone that is enone. बच्चों Robinson Annelation reaction की खास बात क्या है कि यहाँ पे एक साइक्लिक कीटोन को six membered alpha beta unsaturated cyclic ketone में कन्वर्ट किया जाता है। या आप कह सकते हैं कि Robinson Annelation reaction में जो फाइनल प्रोडक्ट होता है वो सिक्स मेंबर्ड इनोन या फिर अल्फा बीटा अनसेचुरेट डाइकीटोन होता है। Robinson annelation involves two disconnection. बच्चों Robinson Annelation retrosynthesis या disconnection में हम लोगों को यहाँ पे दो disconnection करने होते हैं, इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। पहला होता है disconnection आफ्टर बीटा पोजीशन और दूसरा होता है disconnection of C double bond C, यानी कि यहां पे आपको कार्बोनिल ग्रुप के रेस्पेक्ट में जो बीटा कार्बन होगा, बीटा पोजीशन होगी, वहां से disconnection करना है और आपके कंपाउंड के अंदर जहां पर भी डबल बॉन्ड है कार्बन कार्बन के बीच, वो आपको डिस्कनेक्ट करना है। आइए एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। ये हमारा टारगेट मॉलिक्यूल है, इसके लिए हम लोग यहाँ पर Robinson Annelation retrosynthesis स्टडी करते हैं। बच्चों ये हमारा साइक्लिक वन फाइव डाइकार्बोनिल कंपाउंड है, आप इसको देख सकते हैं, क्लियर हुआ आपको। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान कीजिए कि यहाँ
कीटोनिक ग्रुप से अगला कार्बन अल्फा और इससे अगले वाला बीटा कार्बन होगा।
क्लियर हो रहा है आपको? तो इसमें जो Robinson Annelation disconnection में आपको disconnection करना है, बॉन्ड ब्रेकिंग करनी है, वो आपको दो जगह से करनी है। ये आप जान लीजिए कि कौन कौन सी आपकी एक्टिव साइट है, ड्यूरिंग disconnection आपको कौन सा बॉन्ड तोड़ना है। तो एक तो बीटा कार्बन के बाद, बीटा कार्बन के बाद यानी कि थर्ड और फोर्थ जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, कुछ यहां से ऐसे disconnection होगा, और दूसरा disconnection आपका यहाँ पे सी डबल बॉन्ड सी यहां से होने वाला है। क्या ये आपको क्लियर है?
Disconnection after beta position results into two fragments where beta carbon containing fragment acquires positive charge while other negative charge. जब आप यहाँ पे बीटा पोजीशन के बाद disconnection करेंगे, पहले वाला disconnection करेंगे तो आपको दो फ्रेगमेंट मिलेंगे। उन दोनों फ्रेगमेंट में आपको क्या करना है, चार्ज देखना है कि कहाँ पे कौन सा चार्ज आएगा। तो वो फ्रेगमेंट जिसमें बीटा कार्बन होगा, यानी कि बीटा कार्बन पे आपको पॉजिटिव चार्ज लगाना है, जबकि दूसरे वाले फ्रेगमेंट पे आपको नेगेटिव चार्ज लगाना है। तो आइए हम लोग एग्जाम्पल से क्लियर कर लेते हैं। ये हमारा टारगेट मॉलिक्यूल था, इसमें आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे अल्फा बीटा कार्बन है, ये कार्बन ग्रुप से अगला कार्बन जो है वो अल्फा होगा, ये बीटा होगा। और जो आपको पहला disconnection करना है वो बीटा कार्बन के बाद कुछ ऐसे करना है। तो disconnection वाया बीटा कार्बन लिखा हुआ है, क्लियर है आपको। तो जब यहाँ से बॉन्ड टूटेगा तो देखिए ये हमारा अल्फा कार्बन है और ये बीटा है, तो मैं यहाँ पे मेंशन भी कर देता हूं, ये हमारा अल्फा और ये हमारा बीटा कार्बन, क्लियर हो पा रहा है आपको। और ये वाला यहाँ पे एल्काइल ग्रुप जो लगा हुआ था रिंग के साथ, ये वो वाला है। तो यहाँ पे जब बॉन्ड टूटेगा तो इस वाले रिंग के ऊपर नेगेटिव चार्ज और बीटा कार्बन यानी कि वो फ्रेगमेंट जिसमें बीटा कार्बन था आपको बताया था, उस पर लगाना है आपको पॉजिटिव चार्ज। तो जब आप इसको सिंथन में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, ये डबल बॉन्ड है बच्चों, यहाँ पे H plus combine हो जाएगा। तो ये फ्रेगमेंट देखिए यहाँ पे न्यूट्रल हो गया H plus के बाद, ये यहाँ पे एज सच रहने वाला है जी। बच्चों यहाँ से हाइड्रोजन जो है वो बाहर निकलेगा और बाहर निकलने के बाद अपने जो सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर दे जाएगा बीटा कार्बन और अल्फा कार्बन के बीच। तो यहाँ पे बॉन्ड आपको बनता हुआ डबल दिखाई देगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पे डबल बॉन्ड, ये कीटोन लगाना था हमको, ये मिसिंग था, ये पूरा कर दिया है। तो देखिए पहले disconnection के बाद जो आपने देखा था कि disconnection आपको यहाँ पे दो करने हैं, पहला करना था आपको बीटा कार्बन के बाद, तो उससे आपको कुछ ऐसा
सिंथेटिक इक्विवेलेंट।
मिलता हुआ दिखाई देगा। इसके बाद आपको दूसरा फ्रेगमेंट करना है जो होगा आपके डबल बॉन्ड के थ्रू। क्लियर है आपको? सर डबल बॉन्ड तो यहां पर भी है बच्चे, डबल बॉन्ड जो है सिंथन में है, टारगेट मॉलिक्यूल में आपका डबल बॉन्ड ऑलरेडी ये वाला चला आ रहा है, जो आपको बॉन्ड ब्रेक ये वाला करना है, ये वाला मत कर दीजिएगा, जो ऑलरेडी आपके टारगेट मॉलिक्यूल के अंदर होता है वो आपको बॉन्ड ब्रेक करना होता है। Disconnection of C double bond C results into two fragments where add O atom to the ring fragment while smaller ketonic fragment acquires negative charge. बच्चों अब आपको पता है कि जो अगला disconnection होता है यहाँ पे Robinson Annelation में, वो होगा आपका सी डबल बॉन्ड सी का। और वहां पे आपको ध्यान देना है कि जहां पर जब आप डबल बॉन्ड तोड़ेंगे तो रिंग में जब जहां से डबल बॉन्ड टूटेगा वहां पे आपको डबल बॉन्ड ओ जोड़ देना है। और बच्चों आपको जो छोटा कीटोनिक फ्रेगमेंट होगा वहां पे उस कीटोनिक फ्रेगमेंट की कार्बन पे नेगेटिव चार्ज लगाना होता है। कैसे, आइए देखते हैं। देखिए ये वाला जो आपको ऊपर मिला था, क्लियर है, ये वही वाला है, डाउट तो नहीं है किसी को। अब यहाँ पे आप देखिए आपका जो disconnection हो रहा है वो हो रहा है via C double bond C, clear हुआ। तो यहां से जब डिस्कनेक्ट होगा तो जो फ्रेगमेंट आपको रिंग से मिलने वाला है, एक फ्रेगमेंट ये मिलेगा, एक फ्रेगमेंट आपको ये मिलेगा। तो रिंग वाले फ्रेगमेंट पे आपको डबल बॉन्ड ओ लगाना है, ये आपका सिंथन तैयार हो गया है। और बच्चों जो आपका दूसरा फ्रेगमेंट स्मॉलर कीटोनिक फ्रेगमेंट है, ये देखिए कीटोनिक फ्रेगमेंट है, यहाँ पर पे आपका नेगेटिव चार्ज लगा हुआ है, क्लियर है। अब आपको पता है कि नेगेटिव चार्ज को यहाँ से आपको डिमिनिश करने के लिए यहाँ पर H plus, जब reterosynthesis में जाएंगे तो यहाँ पे H plus add करेंगे तो देखिए ये आपका बन गया है, क्लियर हुआ, ये बन गया आपका इनोन, क्लियर। और ये आपका स्टार्टिंग मटेरियल रेडी हो गया है। अब लेते हैं सजेस्टेड सिंथेसिस। तो आपको क्लियर हुआ बच्चों, हमने यहाँ पे दो बॉन्ड ब्रेकिंग करी है, दो तरह के disconnection किए हैं। एक बार फिर से समराइज कर देता हूं जल्दी से। एक किया था हमने बीटा कार्बन के बाद, दूसरा किया था हमने सी डबल बॉन्ड सी के थ्रू, क्लियर, जिससे हमको मिल गए हमारे ये दो स्टार्टिंग मटेरियल, क्लियर हुआ। हमारा हो गया है सजेस्टेड सिंथेसिस। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आपने disconnection से निकाले थे हमारे मॉलिक्यूल, ये आपस में कंबाइन होंगे। यहाँ पे तीन कंडीशन मेंटेन करते हैं, क्लियर है। देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आपका अल्फा बीटा अनसैचुरेट डाइकीटोन बन चुका है, जो कि हमारा फाइनल प्रोडक्ट होता है Robinson Annelation का, क्लियर हुआ। और यही तो था हमारा और आपका टारगेट मॉलिक्यूल। तो बच्चों ये था हमारा disconnection और retrosynthetic approach in Robinson annelation, कि भाई Robinson Annelation reaction में आप कैसे disconnection थ्योरी लगा सकते हैं। क्लियर नहीं हुआ, मुझे पता है अभी भी काफी लोगों को डाउट होगा, डाउट मत लीजिए, मत करिए टेंशन, जब है chemistry junction. तो आइए मैं आपको कुछ और क्लियर कराता हूं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके सामने प्रैक्टिस प्रॉब्लम के अंदर give propose synthesis for the structure, ये आपको एक कंपाउंड दिया हुआ है। इस कंपाउंड में पूछ रहा है कि भैया इसका सजेस्टेड या प्रपोज सिंथेसिस क्या होगा, या आप कह सकते हैं कि ये हमारा टारगेट मॉलिक्यूल है। तो बच्चों इस टारगेट मॉलिक्यूल के अंदर अगर आप ध्यान से देखें disconnection के लिए आपको दो एक्टिव साइट दिखाई दे रही है। तुरंत देखिए, एक तो ये अनसैचुरेट कीटोन है, क्लियर है, आप देख पा रहे हैं। तो यहां पे disconnection कहां कहां से होगा, तो मैं आपको एक बार फिर से क्लियर करा देता हूं। ये देखिए अल्फा बीटा, समझ पा रहे हैं जी, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे disconnection की दो पॉसिबिलिटीज हैं सर, तो दोनों पॉसिबिलिटीज को मैं इस बार एक साथ कर देता हूं। जी हाँ, मैंने क्या बोला, एक साथ। सर देखिए, मैंने यहां से ये वाला बॉन्ड ब्रेक किया और यहां से ये वाला भी ब्रेक किया। क्या आप समझ पा रहे हैं? जी हाँ, जो हमने प्रैक्टिस ऊपर इंडिविजुअली की थी वो मैंने यहाँ पे कलेक्टिव कर दी है, एक साथ कर दी है। तो देखिए आपको यहाँ पे मिलने वाले सिंथन कैसे दिखाई पड़ेंगे। जी बाकी तो आप करके देखते रहिएगा भाई, मास्टर हो गए हैं आप। क्लियर हुआ? ये देखिए आप देखते रहिएगा, मैं थोड़ा सा बना देता हूं आपके लिए। क्लियर है आपको? और दूसरा देखिए आपका जो यहां से बनता हुआ कुछ दिखाई दे रहा है आपको और मेरा स्टार्टिंग मटेरियल। जी सर लीजिए सर, तैयार हो गया है। सर कह रहे थे ना कि Robinson Annelation बड़ी परेशान करती है, कहां परेशान कर रही है बेचारी, बहुत ही सीधी सी रिएक्शन है, बहुत ही सीधा सा disconnection है जी। क्लियर हुआ? तो इस बार मैंने दोनों अप्रोच को, दोनों disconnection को एक साथ किया और ये बन गया मेरा स्टार्टिंग मटेरियल। और आप जानते हैं इन दोनों के लिए आपको जब आप इसको कंबाइन करेंगे तो ये बन जाएगा आपका टारगेट मॉलिक्यूल, यानी कि ये हो जाएगा सजेस्टेड सिंथेसिस। होपफुली ये आपको क्लियर हुआ होगा। तो बच्चों आज आपने सीख लिया है disconnection Robinson Annelation में करना।